Hello everyone and a very warm welcome to SEEKHSHA. So guys, notification तो हमारे पास आ चुकी है UPSC, AO, EO और APFC की, लेकिन उस नोटिफिकेशन के अंदर कहीं पर भी डेट नहीं गिवन है एग्जाम की। डेट के लिए क्या बोला गया है हमको? डेट के लिए बोला गया है कि नोटिफाई किया जाएगा। ओके, सो बहुत सारे बच्चे कंफ्यूजन के अंदर हैं कि एग्ज़ाम कब होगा या कब नहीं होगा, क्योंकि मल्टीपल एग्जाम्स आजकल सब बच्चे देते हैं, तो प्लानिंग का इशू जो है वो रहता है। ओके, सो थोड़ा सा मैं यहाँ पर आपको क्लैरिटी बनाने की कोशिश करता हूँ कि एग्जाम आपका प्रोबेबली किस दिन होगा, ठीक है, और जहां तक है क्लोज प्रेडिक्शन रहेगा ये। ओके, अब देखो यूपीएससी का कैलेंडर आता है हर साल। कुछ एग्जाम्स तो ऐसे होते हैं जो यूपीएससी क्लियरली बताता है कि भाई इस डेट के ऊपर होगा, जैसे इंजीनियरिंग सर्विसेज का एग्जाम हो गया, एनडीए का हो गया, सीडीएस का हो गया, सिविल सर्विसेज का हो गया, वो तो डायरेक्टली मेंशन्ड है। ओके, एक होता है जो यूपीएससी रिजर्व करता है फॉर your recruitment test, ठीक है, और आपका जो apfc, AO, EO का एग्जाम है वो आपका आरटी एग्जामिनेशन ही है। तो जो ये आरटी एग्जामिनेशंस वाली डेट्स हैं इनके अंदर ही आपका पेपर होना है। अब देखो 15 जनवरी तो निकल चुकी है, तो ये तो खारिज हो गई। उसके बाद नेक्स्ट अगर आप अपनी रिटर्न एग्जामिनेशन की डेट देखते हो वो है 12/3। 12/3 डेट नहीं हो सकती, जाहिर सी बात है, क्योंकि अभी तो आपका फॉर्म निकला है, 17-18 तारीख तक तो आपका फॉर्म ही फिलअप होना है, तो 12/3 भी नहीं हो सकती। आगे चलते हैं, मतलब कि मार्च के अंदर भी नहीं होना। ओके, उसके बाद आप देखोगे अप्रैल के अंदर तो रिटर्न एग्जामिनेशन की कोई भी डेट अपने पास है ही नहीं। तो एक एस्टिमेशन लेकर के चलते हैं कि अपने पास कौन से कौन से मंथ्स अवेलेबल हैं प्रिपरेशन के लिए। तो फरवरी के तो आज लास्ट डे है, तो फरवरी तो निकला समझो, मार्च अपने पास है, और अप्रैल के अंदर भी कोई रिटर्न टेस्ट की एग्जामिनेशन की डेट नहीं है, तो अप्रैल भी गया, ठीक है। उसके बाद अगर आप मई देखोगे तो मई के अंदर भी कोई आरटी एग्जामिनेशन को डेट नहीं दी गई है, तो आपका मई भी गया। तो 3 महीने तो आपके पास क्लियरली ये हो गए। उसके बाद आ जाओ जी जून के ऊपर, तो जून के अंदर भी आपकी आरटी एग्जामिनेशन की कोई डेट नहीं है, तो जून के अंदर भी आपका ये पेपर होने वाला नहीं है। 4 महीने हो गए। ओके, उसके बाद नेक्स्ट आ जाओ जी। अब किसी को अगर ये लग रहा है कि सर ये आरटी एग्जामिनेशन के अलावा कोई डेट दे देगा यूपीएससी, तो ऐसा नहीं होगा। ये जो आरटी एग्जामिनेशन की डेट है इसी के अंदर होगा। उसके बाद आपका एक, जो आरटी एग्जामिनेशन की डेट है वो है 2 जुलाई, ठीक है, जुलाई के महीने में है एक डेट, एक डेट फिर आपकी अगस्त के महीने में है 28, उसके बाद जी आपकी डेट है 8 अक्टूबर की, एंड फिर आपकी दिसंबर की डेट है। तो 4 डेट्स हैं, ये 4 डेट्स के अंदर प्रोबेबिलिटी है कि आपका एग्जामिनेशन होगा।
अब देखो, अगर मैं बात करूं 2020 की, जब AO EO की नोटिफिकेशन निकली थी या 2017 की नोटिफिकेशन थी, 2020 में तो एग्जाम काफी बार पोस्टपोन हुआ क्योंकि कोविड आ गया, लेकिन इनिशियली जब 2020 में नोटिफिकेशन निकली थी तो फरवरी के मंथ के अंदर नोटिफिकेशन निकली थी, जैसे आपकी इस बार फरवरी के मंथ के अंदर नोटिफिकेशन निकली है। और उस टाइम पर जो एग्जामिनेशन की डेट रखी गई थी, कोविड आने से पहले, लॉकडाउन वगैरह का प्रोसेस शुरू होने से पहले, वो थी आपकी अक्टूबर मंथ की, ठीक है, अक्टूबर मंथ की। तो अगर हम उस सिनेरियो के हिसाब से चलें जो आपका 2017, 2017 और 2020 के अंदर बेसिकली प्रोसेस यूपीएससी फॉलो कर रहा था, वो ये वाला था कि फरवरी के अंदर नोटिफिकेशन और अक्टूबर के अंदर एग्जामिनेशन, ठीक है, फरवरी के अंदर नोटिफिकेशन और अक्टूबर के अंदर एग्जामिनेशन। तो उसके अंदर जो आपके पास प्रोबेबल मंथ्स ऑफ प्रिपरेशन बचते हैं, अगर मैं अक्टूबर की डेट के ऊपर सबसे ज्यादा बेट लगाऊंगा, इस वाली डेट के ऊपर मैं मैक्सिमम बेट लगाऊंगा कि 10वें महीने में आपका एग्जाम होगा। 7वें महीने में एग्जाम होने के बहुत कम चांसेस हैं, 10वें महीने के अंदर मैक्सिमम चांसेस हैं कि आपका एग्जाम हो। तो अगर 10वें महीने में हो रहा है तो आपके पास मार्च, अप्रैल, मई, जून, जुलाई, अगस्त, सितंबर, 7 महीने तो पूरे पूरे पड़े हैं और अक्टूबर के अराउंड 7 डेज, ठीक है, तो 7 मंथ्स आपके पास पूरे पूरे हैं। अब हो सकता है प्रोसेस क्या होगा इसके अंदर, क्योंकि apfc का एग्जाम अलग होना है और AO EO का एग्जाम अलग होना है। तो जो एस्टिमेशन है मेरा वो ये है कि एक जो 18 तारीख जो अगस्त महीने वाली है इसके अंदर आपका एक एग्जाम होगा और एक एग्जाम होगा आपका अक्टूबर के अंदर, ठीक है, एक एग्जाम होगा आपका अगस्त के अंदर और एक एग्जाम होगा आपका अक्टूबर के अंदर। तो ये एस्टिमेशन है। तो आप ये लगा करके चलो, अगर सेफ साइड भी चले तो 4 से 5 महीने, 5 महीने तो आपके पास हर एग्जाम की आपकी प्रिपरेशन के लिए है ही, ठीक है। तो ये एक टाइमलाइन थोड़ी सी दिमाग में लेकर के चलें। जुलाई में एग्जाम होने के चांसेस काफी ज्यादा कम है, काफी ज्यादा कम है, लेकिन अगर सेफ साइड आप रहना चाहते हो और ये एज्यूम करके चलो कि आपका एग्जाम नंबर 1 जुलाई में होता है और एग्जाम नंबर 2 आपका अगस्त में होता है, तो उसके हिसाब से भी आपके पास मार्च, अप्रैल, मई, जून, 4 महीने बचते हैं। तो 4 महीने तो मिनिमम है ही है आपके पास प्रिपरेशन के लिए आपने एग्जाम की। तो ये 4 5 6 महीने के हिसाब से आप लेकर के चलें। सेफ साइड और रिस्क फ्री खेलना चाहते हैं तो 4 महीने लेकर के चल सकते हैं। ओके, तो ये आपकी कुछ प्रोबेबल डेट्स बचेगी। बिल्कुल लास्ट तक यूपीएससी इस एग्जाम को नहीं लेकर के जाएगा कि दिसंबर तक खींचे, ठीक है। तो मोस्ट प्रोबेबल जो डेट्स मेरे हिसाब से हैं वो है अगस्त और अक्टूबर, बट आप अगर रिस्क फ्री रहना चाहते हैं तो आप जुलाई को भी माइंड के अंदर रख सकते हैं। ऑलराइट, बाकी जब नोटिफिकेशन आएगी यूपीएससी की तब हमें क्लियर हो ही जाएगा। I hope थोड़ा सा यहाँ पर आपको आइडिया लगा होगा कि एग्जाम कब हो सकता है। ओके, एंड अगर चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करो ताकि ये AO EO APFC का जो भी इंटरेस्टिंग कंटेंट आ रहा है यूट्यूब पे वो आपको नोटिफाई होता रहे। मिलेंगे लेक्चर में, till then take care and bye.